आज हम यहाँ पर बनाने जा रहे हैं शाही टुकड़ा, जो कि देखने में तो बेहद अच्छा लगता ही है, खाने में तो उससे भी लजीज लगता है। हाय दोस्तों, मैं हूँ नीतू और मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम यहाँ पर बनाने जा रहे हैं शाही टुकड़ा। तो चलिए हम देखते हैं आगे की recipe. ये देखिए दोस्तों, मैंने एक कॉफ़ी मग में चीनी ले लिया है। ये देखिए दोस्तों, मैंने एक कप चीनी लिया है और अब मैं यहाँ पर डेढ़ कप पानी ऐड करूँगी। ये देखिए दोस्तों, मैंने एक कप पानी ऐड कर दिया है और आधा कप पानी मैंने और ऐड किया और गैस जला करके अब यहाँ पर मैं इस चीनी को तब तक चलाती रहूँगी जब तक ये हमारी चीनी जो है वो अच्छी तरीके से डिज़ोल्व नहीं हो जाती। ये देखिए फ्रेंड, हमारी चीनी जो है ऑलमोस्ट डिज़ोल्व हो चुकी है और जो कुछ बचा हुआ है वो धीरे धीरे हो रहा है। तो दोस्तों, आप एक बार ये recipe ज़रूर ट्राई करना, विश्वास मानिए आपको भी ये recipe बहुत ही पसंद आने वाली है, इसलिए आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। यहाँ पे देखिए दोस्तों, मेरी चीनी जो है वो डिज़ोल्व हो गई है। तो मैंने यहाँ पर दो फ्रेश इलायची लेकर के तोड़ के यहाँ पर डाल दी है और इसे मैं मीडियम से हाई फ्लेम पर अच्छे से चाशनी को तब तक पकाऊंगी। हमें चाशनी की तार नहीं बनानी, हमें बस तब तक यहाँ पर चाशनी को पकाते रहना है जब तक जब तक कि हमारा चाशनी बस चिपचिपा सा नहीं हो जाता है। हमें यहाँ पर तार नहीं बनाना है दोस्तों। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरी चाशनी ऑलमोस्ट बनकर तैयार ही होने वाली। ये देखिए हल्का सा चिपचिपाहट आ गया है। ये देखिए शाइन कर रही है ना, it means हमारी चाशनी जो है वो बन करके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो चलिए दोस्तों आगे ये देखिए मैंने ब्रेड ले लिया है और इन्हें आपको जिस तरह से काटना है, जो शेप देना है आप वो शेप दे सकते हैं। और उसके बाद ये देखिए मैं मुझे ये शेप अच्छा लगा, मैंने ये शेप दे लिया। आपको जो भी शेप अच्छा लगता हो आप उस अकॉर्डिंग अपना शेप दे लीजिएगा। और एक बार ये recipe ज़रूर ट्राई करिएगा दोस्तों। और अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगती हो तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और मेरे वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा दोस्तों। और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी recipe कैसी लगी। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने सभी ब्रेड्स को कट कर लिए हैं। ये शेप देखने में बहुत ही अच्छा लगता है, बाकी आप जो भी देना चाहें आप दे सकते हैं। अब मैं इसे अच्छे तरीके से फ्राई कर लूँगी। और दोस्तों एक बात का ध्यान रखिएगा, ये फ्राई बहुत जल्दी हो जाता है, बहुत जल्दी ब्राउन हो जाता है, तो फटाफट इसे निकाल लीजिएगा। ये देखिए अब मैं मैं दूसरी तरफ से इसे पलट दूँगी। ये देखिए कितनी जल्दी ब्राउन हो गया। इसी तरह ये वाला भी हमारा अच्छे से, ये देखिए कितना प्यारा सुनहरा भूरा कलर लग रहा है। अभी ये देखिएगा आगे आगे कितना अच्छा होता जाता है। ये देखिए दोस्तों, अब मैं इसे निकाल लूँगी फटाफट, क्योंकि वरना ये जलने लगेंगे। ये देखिए अब मैं उसी तरह सारी स्लाइसेस इसमें डाल डाल के निकाल लूँगी अच्छे से। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह आप निकाल लीजिए इन्हें भी। इसी तरह इन सबको भी फ्राई कर लीजिए और निकाल लीजिए। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह हिलाते रहिएगा ताकि हमारे जो टोस्ट हैं वो हमारे जले नहीं और लगे नहीं नीचे। इसी तरह आप पलट पलट के सेक लीजिएगा सभी टोस्टों को।
ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से आपको ये खाने में इतने अच्छे लगते हैं, मैं बता नहीं सकती हूँ, बहुत ही अच्छे लगते हैं। आप एक बार इस recipe को ज़रूर ट्राई करना दोस्तों और मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये कैसा लगा। ये देखिए, जिस तरह मैं कर रही हूँ उस तरह से आप भी एक एक करके निकाल लीजिएगा यहाँ पर। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से आपको करते हुए सभी टोस्ट को निकाल लेना है। मैंने यहाँ पर चार स्लाइसेस लिए थे। चार स्लाइसेस को मैंने कट किया तो वो एट स्लाइसेस एट में कन्वर्ट हो गई। उसके बाद मैंने उन सभी को यहाँ पर मैं अच्छे से फ्राई कर रही हूँ। इस तरह से आपको फ्राई करना है और आप अच्छे से ब्राउन होने देना, क्योंकि ब्राउन होने के बाद ये देखने में बहुत ही अच्छी लगती हैं दोस्तों। ये देखिए, मैंने सभी स्लाइसेस को इस तरह से फ्राई कर लिया है। चलिए हम अब आगे बढ़ते हैं। अब मैं इन सभी को शीरे में डालूँगी, जो कि मैंने आपको बताया चाशनी बनाने की विधि मैंने आपको बता दी है। हमारी चाशनी हल्की गुनगुनी होनी चाहिए, एकदम गर्म नहीं होनी चाहिए, हल्की गुनगुनी होनी चाहिए और उसमें हम सभी टुकड़ों को डाल देंगे और उनको बस दस से बीस सेकेंड के लिए उसमें रखेंगे उलट पलट के इसमें सभी में चाशनी अंदर चली जाए। इतना जूसी बनता है फ्रेंड्स ये कि मैं क्या बताऊँ आपको। आप एक बार ज़रूर इस recipe को ट्राई करना, आप भी कहोगे कि कितनी गज़ब गज़ब की लग रही है। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से बस 10 से 20 सेकेंड तक आप रखना, ज़्यादा नहीं रखना। ये देखिए, मैं अपनी सभी स्लाइसेस को इस तरह से डिप करते हुए अच्छे से इसमें जूस जा, जाने दूँगी, उसके बाद निकाल लूँगी। ये देखिए दोस्तों, अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि ये देख जूसी कितना जूसी और क्रंची भी रहता है दोस्तों। आप जब इसे इसकी एक बाइट लोगे ना, आपके मुंह में एकदम जूस जूस सा हो जाता है, जो कि हमें बहुत अच्छा। ये देखिए हमारा शाही टुकड़ा जो है वो कितना जूसी बना हुआ है और ये एकदम सॉफ्ट नहीं हो गया है, बाहर से एकदम क्रंच है, जो आप खाओगे तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। दोस्तों आप मुझे ज़रूर बताइएगा आपको ये recipe कैसी लगी and thank you for watching me.